तहारन पोर सपाजला अद्यक्ष के स्वागत कारिक्रम में सपाईयों की गुट बाजी खुल कर सामने आई गुट बाजी हमेशा से ही समाजवादी पार्टी पर हावी रही है यह कोई पहली बार नहीं हुआ है सनिवार को समाजवादी पार्टी के जिला मुख्याले पर समाजवादी पार्टी के नवनी युक्त जिला अद्यक्ष शौधरी अब्दुलवाहित का स्वागत कारिक्रम आयुजुत किया गया कारिकरम में समाजवादी पार्टी के विधायक उमर अली खान नदारद नजर आए वहीं पूर विधायक संजय गर्ग भी कारिकरम में शामिल नहीं हुए पूर विधायक माविया अली ने भी कारिकरम से दूरी बनाई सपा MLC सानवाज खान भी कारिकरम से नदरद नजरायब कारिकरम में पूरी तरह से सहारन पूर देहात विधायक आशु मलेक एवं उनके समर्थकों का दबदबा रहा आपको बता दें कि जिला अद्यक्ष को लेकर दोनव विधायकों के बीच तल्खियां चर्चा में रही थी सूतुरों की माने तो विधायक आशु मलेक चौधरी अब्दुलवाहिद की पैरवी कर रहे थे जिसमें वे सफल भी हुए और उन्हें जिला अद्यक्षी कमान सौपी गई बेहट विधायक उमर अली खान, MLC सानवाज खान, पूर विधायक माविय अली एवं अन्नेता परहाद आलम गाड़ा को जिला अद्यक्ष बनवाना चाहते थे लेकिन उन्हें मायूसी हाथ लगी कारिकरम में मुख्य रूप से विधायक आशू मलिक, पूर विधायक मसूद अक्तर, वरिट सपानेता चौधरी मजाहिर राणा, पूर जिला अद्यक्ष लोहिय वाहिनी सलीम अक्तर, युवा सपानेता रोहित सिंग राणा, बिलाल सहारन पूरी, राम पूर मनिहारन, वि पूर मंत्री मांगे राम कश्यप, मजाहिर हसन मुख्या, उस्मान मुख्या, आदी मुख्य रूप से सामिल रहे, सपानेताओं की गुटबाजी राजनीतिक गलियारों में चर्चा का विसे बनी रही, वही निकाय चुनाव से पहले खुल कर सामने आए इस गुटबाजी ने सपायों की पोल खोल दी